नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Prince Education Point पर। तो साथियों कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो साथियों आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके एसएससी Delhi Police Constable के जो आपके एग्जाम हुए हैं, यानी कि आपको यानी कि बहुत दिनों से ये काफ़ी डाउट है। आपको मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आपके मतलब एग्जाम की बात करें तो ट्विटर हैंडल पे जो यानी कि ट्वीट चल रहा है, आप ये सोच रहे हैं कि यानी कि एग्जाम कैंसिल हो जाएगा। तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा भाइयों, आपका एग्जाम जो है वो कैंसिल नहीं होने वाला है। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा एग्जाम कैंसिल नहीं होगा, सबसे पहली बात। अब देखिए अगले पॉइंट पे बात करने वाले हैं हम कि देखिएगा कि अगर आपका मतलब आंसर की यानी कि जब कब तक आएगी, अगर आपका मतलब एग्जाम जो है कैंसिल नहीं होगा तो आंसर की कब तक आने वाली है। और जो आंसर की देखिए आपको मैं बताने वाला हूँ साथ ही में, और ये भी बताऊँगा कि देखिए आपकी नॉर्मलाइजेशन का जो सिस्टम है, मतलब जो क्या है कि मतलब नॉर्मलाइजेशन का पूरा सिस्टम क्या होता है, कि नॉर्मलाइजेशन मतलब क्या है। और देखिए मैं आपको बताऊंगा यानी कि जिन कैंडिडेट ने ज़्यादा अटैम्प्ट किए हैं उनको कितना नॉर्मलाइजेशन मिलने वाला है और जिन्होंने कम किए हैं उनको कितना मिलने वाला है। यानी कि मैं पूरा कंप्लीटली प्रोसेस अभी इसमें वीडियो में कवर करने वाला हूं कि 10 से 15 नंबर बढ़ेंगे या कितने नंबर इस वीडियो में बढ़ने वाले हैं, आपको मैं बताने वाला हूं। सो प्लीज़ आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप दिल्ली पुलिस से रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच पाए। क्योंकि साथियों में दिल्ली पुलिस के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना देरी के। तो साथियों सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि यानी कि आपको पता है Delhi Police Constable का एग्जाम जब हुए हैं तो किसी की शिफ्ट हार्ड आई है, किसी की शिफ्ट नॉर्मल आई है, किसी की ज़्यादा ईजी आई है। तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा उसी के हिसाब से। तो देखिएगा मैं आपको बताना चाहूँगा नॉर्मलाइजेशन की बात करें हम, यानी कि नॉर्मलाइजेशन की बात करते हैं तो इसके ऊपर मैं आपको सबसे पहले बताऊँ तो देखिए इसमें आपका दो फैक्टर बनते हैं। सबसे जो पहला जो फैक्टर बनता है, देखिएगा मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहला जो फैक्टर बनता है वो आपका बनता है कि देखिए मान लें कि इसमें तीन शिफ्ट होती हैं, एक तो फर्स्ट, सेकेंड और एक ही आपकी थर्ड, यानी कि तीन शिफ्ट में आपका एग्जाम कवर कराया जाता है, जैसा कि आप सभी को पता है। अब देखिए क्या होता है कि किसी की शिफ्ट तो मान लो आ, किसी की शिफ्ट पहली वाली शिफ्ट मान लो इजी हो गई, ठीक है, पहली वाली शिफ्ट मान लो इजी हो इजी होगी सबसे ज़्यादा। दूसरी वाली शिफ्ट क्या होगी, मॉडरेट लेवल में मान लो मॉडरेट की, ठीक है, मॉडरेट लेवल मान लो उसका, यानी कि इसका लेवल मान लो हार्ड। अब मान लो सिक्स ईजी वाले ने भी सिक्सटी अटैम्प्ट किए और मॉडरेट वाले ने भी सिक्सटी अटैम्प्ट किए और मान लो आपका यानी कि हार्ड वाले ने भी सिक्सटी अटैम्प्ट किए, यानी कि तीनों ने सिक्सटी सिक्सटी नंबर अटैम्प्ट किए हैं, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं कि मान लो मैं आपको पहला तरीका जो इसमें बताने वाला हूँ, पहला तरीका तो आपका ये होता है, यानी कि आपको पता है कि यानी कि तीनों शिफ्ट में क्या होता है कि आ, तीनों ने साठ साठ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, ठीक है ना, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो क्या है कि आपको मान लो कि अगर जिस जिसमें क्या होगा कि देखिए पहला जो शिफ्ट में मतलब जो इसमें इजी जो शिफ्ट आई है उसमें क्या होगा, यानी कि मैं आपको बताना चाहूँगा उसमें क्या है कि देखिए थोड़ा कम नंबर, यानी कि उसमें कोई भी नॉर्मलाइजेशन नहीं मिलेगा, यानी कि उसमें नॉर्मलाइजेशन मान लो एक या दो नंबर का मिल जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। अब देखिएगा, अब जो मॉडरेट जो शिफ्ट आई है उसमें क्या है, मॉडरेट लेवल वाले की बात करें, मॉडरेट के बारे में बात करते हैं तो मॉडरेट जो शिफ्ट आई है उसमें क्या है कि मान लो उसमें टू नंबर टेन नंबर या हो सकता है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तो एग्जाम्पल के लिए मान लो उसमें दो नंबर बढ़ते हैं। देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, दोबारा से एक बार हम कर लेते हैं के लिए फर्स्ट शिफ्ट हो गई ये वाली, ये आपकी ये, ये आपकी फर्स्ट हो गई, ये आपकी थर्ड हो गई, ठीक है। अब तीनों में आपने सिक्सटी सिक्सटी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, ठीक है। अब क्या है कि मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें जो आपने मतलब सब में सिक्सटी सिक्सटी अटैम्प्ट किए तो इसमें आपके जो मार्क्स बढ़ेंगे वो देखिए उसमें हो सकता है बढ़े, लेकिन उसमें ज़्यादा मार्क्स नहीं बढ़ने वाले, क्योंकि जो शिफ्ट आप, आपकी जो पहली शिफ्ट है वो ईजी है, दूसरी आपकी मॉडरेट है और तीसरी लेवल आपकी हाई है। तो आप देख सकते हैं जो शिफ्ट आपकी ईजी आती है उस पर देखिए नंबर बढ़ने के चांसेस नहीं रहते, ठीक है। अब बात करते हैं मतलब मॉडरेट जो शिफ्ट आई है, तो देखिए एग्जाम्पल के लिए मान लो उसमें दो नंबर भी बढ़ जाए, पाँच नंबर भी बढ़ जाए और दस नंबर भी बढ़ जाए, ठीक है। तो वो शिफ्ट पे डिपेंड करता है कि पाँच भी बढ़ सकते हैं, दस भी बढ़ सकते हैं, इस हिसाब से बढ़ते हैं। अब मान लो जो शिफ्ट हार्ड आई है ना उसमें क्या होगा, देखिए जो मॉडरेट में मान लो मॉडरेट में बढ़ते हैं पाँच नंबर, तो जो हाई शिफ्ट आई है यानी कि सबसे ज़्यादा हार्ड जो शिफ्ट आई है उसमें आपके बढ़ेंगे दस नंबर, यानी कि डबल नंबर बढ़ते हैं। इस हिसाब से आपका नॉर्मलाइजेशन का जो सिस्टम है वो इस इस प्रकार से रहता है। तो एक बार फिर से मैं बताना चाहूँगा, यानी कि जो शिफ्ट इजी आती है उसमें क्या होता है कि नंबर मिलने के चांसेस नहीं रहते हैं, उसमें नंबर कम बढ़ते हैं, मतलब बढ़ जाते हैं, दो नंबर बढ़ गए, चार नंबर बढ़ गए, इससे ज़्यादा नंबर नहीं बढ़ते। और जो शिफ्ट मतलब इजी आती है मैंने आपको बताया उसमें कम नंबर बढ़ते हैं, और जो शिफ्ट मॉडरेट लेवल की आती है उसमें क्या है कि देखिए पाँच से यानी कि दो से लेकर पाँच नंबर के आसपास बढ़ी जाते हैं, ठीक है। और जो शिफ्ट सबसे ज़्यादा हार्ड आती है ना उसमें बता रहा हूँ मैं, यानी कि मॉडरेट से अगर मॉडरेट में पाँच नंबर बढ़ रहे हैं तो ये समझ लीजिए हार्ड, यानी कि इसमें आपको दस नंबर बढ़ाए जाएंगे। आप देख सकते हैं जो शिफ्ट हार्ड आएगी उसमें आपके दस नंबर बढ़ेंगे, हो सकता है इससे ज़्यादा बढ़े, मतलब मॉडरेट लेवल से आपके टेन नंबर यानी कि दुगना हो जाता है, डबल हो जाता है। इस प्रकार से आपका नॉर्मलाइजेशन का जो सिस्टम है वो इस प्रकार से रहता है। अब देखिएगा मैं सेकंड टाइप आपको बताना चाहूँगा। सेकंड जो टाइप होता है वो आपका ये होता है, देखिएगा कि मान लो अब मैंने अभी आपको बताया शिफ्ट वाइज कितना क्वेश्चन रहता है। अब देखिए मान लीजिए कि अब किसी कैंडिडेट ने अटैम्प्ट किए, सेकंड टाइप में बता रहा हूँ, किसी ने सिक्सटी अटैम्प्ट किए, किसी ने नाइन्टी अटैम्प्ट किए, ठीक है। अब आपको पता है कि किसी कोई कैंडिडेट तो सिक्सटी अटैम्प्ट करता है, कोई नाइन्टी अटैम्प्ट करता है। अब उसमें डिपेंड ये करता है कोई भी कैंडिडेट ने मान लो किसी ने सिक्सटी अटैम्प्ट किए हैं तो उसने सही कितने किए हैं, नाइन्टी वाले ने गलत कितने किए हैं, ठीक है, इस पे ऊपर डिपेंड करता है। अब मान लो किसी भी कैंडिडेट ने सिक्सटी अटैम्प्ट भी कर लिए, सिक्सटी अटैम्प्ट किए और किसी ने नाइन्टी अटैम्प्ट किए। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि मान लो सिक्सटी वाले ने क्या कहा कि सिक्सटी वाले ने हंड्रेड में से सिक्स मतलब हंड्रेड परसेंट सिक्सटी में से सिक्सटी सही किए हैं, बिल्कुल ठीक है, उसका एक भी गलत नहीं है। और मान लो जिसने नाइन्टी अटैम्प्ट किए उसके मान लो बीस नंबर गलत, बीस क्वेश्चन गलत हो गए, तो भाई उसका नंबर कटेगा, आपको पता है। तो इस हिसाब से इसका नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस रहता है। तो मैं आपके लिए एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, किसी कैंडिडेट ने अस्सी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, ठीक है, अब किसी ने अस्सी क्वेश्चन जब अटैम्प्ट किए तो आपको मैं बताना चाहूँगा, जब अस्सी किसी ने अटैम्प्ट किए तो उसमें क्या होता है कि मान लो उसने कहा कि मेरे बहत्तर जो हैं वो बिल्कुल सही हैं, यानी कि बहत्तर विकल्प जो हैं बिल्कुल सही हैं। अब देखिएगा, आपको पता है कि यानी एट का एक एट जो आठ यानी कि आठ क्वेश्चन थे उसने गलत रॉन्ग यानी कि टच किए तो उनका नंबर कटेगा। आपको पता है कि वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग है इस एग्जाम में। तो आपको पता है इस हिसाब से इसमें क्या होगा कि इसमें आपके यानी कि इसमें आप लगा लो वन बाई फोर की है तो इसने आठ क्वेश्चन जब गलत किए तो आप लगा सकते हो इसमें बहत्तर उसने सही किए तो इसमें दो नंबर यानी कि दो क्वेश्चन तो आप ऑटोमेटिकली कट जाएंगे। जब दो कटेंगे तो मान लो आपके सेवेंटी नंबर सेफ हो पाएंगे, यानी कि अस्सी नंबर इसने अस्सी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, अस्सी में से इसने बहत्तर विकल्प सही किए, बहत्तर में से इसके दो कट गए नेगेटिव मार्किंग है, तो सेवेंटी नंबर इसके बन पा रहे हैं टोटल। ठीक है, इस प्रकार से देखिए नॉर्मलाइजेशन की बात करते हैं हम तो अटेम्प्ट मतलब यानी कि सेकंड जो टाइप है वो वो डिपेंड करता है आपके यानी कि अटेम्प्ट पे। मतलब मान लो कि क्या है कि मान लो किसी कैंडिडेट ने सिक्सटी अटेम्प्ट किए तो उसने सारे के सारे क्वेश्चन सही किए, तो भाइयों मैं आपको बताना चाहूँगा उसका नॉर्मलाइजेशन जो है वो हाई रहेगा, यानी कि उसमें उसकी शिफ्ट में अगर नॉर्मलाइज मिल, मिलेगा ना, जितना नॉर्मलाइजेशन मिलेगा वो हाई मिलेगा, यानी कि सबसे ज़्यादा मिलेंगे, यानी कि उसको नंबर ज़्यादा मिलेंगे उसके कंपेरिजन में जिसने मतलब मान लो जिसने एट्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और इसने मतलब साठ ही सही किए, उसके कंपैरिजन में इसको ज़्यादा मिलेंगे, इसको थोड़े कम मिलेंगे। आपको मैं बताना चाहूँगा यानी कि जो अटेम्प्ट ज़्यादा करता है उसको मतलब ये मतलब नहीं है कि मतलब किसी ने अटेम्प्ट ज़्यादा कर लिए तो उसको नंबर ज़्यादा मिलेंगे, नहीं, मतलब ये है कि उसने सही कितने किए हैं, उसने गलत कितने, मतलब मान लो किसी ने, मैं अभी मैंने आपको बताया कि सिक्सटी वाले का तो क्या है कि सिक्सटी वाले का तो देखिए आपको नॉर्मलाइजेशन में जब मिलेंगे तो अच्छे यानी कि सबसे अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अब मान लो किसी ने एट्टी अटैम्प्ट किए, एट्टी में से उसने साठ ही सही कर पाया भाई, तो उसको क्या है कि नॉर्मलाइजेशन में मिलेगा तो सही, लेकिन कम, बहुत ही कम मार्क्स मिलने मिलने वाले हैं उसको। इस पे ऊपर यानी कि सेकंड टाइप जो है वो इस पर डिपेंड करता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा प्रीवियस ईयर की बात करूँ तो देखिए प्रीवियस ईयर में पहले क्या होता था कि पहले नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, हंड्रेड में से हंड्रेड कैंडिडेट अटैम्प्ट कर देते थे। आ, तो पहले क्या था, हंड्रेड में से हंड्रेड अटैम्प्ट कर दिए, उसमें वो नॉर्मलाइजेशन भी रहता था, लेकिन नॉर्मलाइजेशन जो मिलता था वो पाँच से दस नंबर के आसपास मिल जाता था, लेकिन इस बार नहीं है, इसमें साथ में नेगेटिव मार्किंग भी है, तो इस हिसाब से इसमें नॉर्मलाइजेशन मिलता है। तो अभी आपको मैंने दोनों टाइप से बता दिया कि किस प्रकार से बनती है, आपको नॉर्मलाइजेशन किस टाइप से मिलता है। अभी मैंने आपको बता दिया, यानी कि पहले आपको जो कम आप जाने ज़्यादा अटैम्प्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने इसके बारे में बता दिया, कम अटैम्प्ट करते हैं तो भी, और जो प्रोसेस तो रहने वाला था वो इसी इसी प्रकार से देखिए आपके बढ़ते हैं। अब देखिएगा हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको ये बेसब्री से अगर इंतजार है किसी भी कैंडिडेट को कि देखिएगा हमने एग्जाम तो अब मुझे पता है कि एग्जाम कैंसिल नहीं होने वाला, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है एग्जाम कैंसिल होता है ट्विटर पे, यानी कि सारा ट्वीट मतलब अभी तक ट्रेंडिंग में नहीं आ पाया। सत्रह तारीख को ट्वीट में ट्रेंड में आया था, उसके बाद कभी ट्रेंड में नहीं आ पाया।
अब देखिएगा हम बात करने वाले हैं कि इसके मतलब आंसर की के बारे में। तो देखिएगा आंसर की के बारे में मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने Result के बारे में भी डिस्कस किया है कि आपका Result कब तक आ सकता है, Physical के बारे में भी डिस्कस किया है कि आपको Physical के लिए कितना टाइम मिलने वाला है, और देखिए यानी कि कट ऑफ क्या रह सकती है उसके बारे में भी मैंने डिस्कस किया है। अब देखिएगा अगर मान लो आप कट ऑफ के अलग से वीडियो चाहते हैं तो देखिए मैंने कट ऑफ की एक, एक, मतलब पर्सनली वीडियो बनाई है जिसमें एक मतलब एक सटीक कट ऑफ बताई है, जिसमें कि मतलब काफ़ी एनालिसिस करने के बाद मैंने ये कट ऑफ की वीडियो जो तैयार की है। तो आप इन दोनों वीडियो का लिंक यानी कि इस वाली वीडियो का लिंक, ये वाली वीडियो का लिंक और देखिए नीचे ये वाली जो वीडियो है ये वाली, इन दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कट ऑफ की वीडियो और आंसर की और Result की जो कब आने वाला है इसके बारे में दोनों का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख लीजिएगा। जैसे लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने वीडियो आ जाएगी। तो मैंने अभी आपको बता दिया इस प्रकार से। देखिए दो टाइप से मैंने अभी आपको बताया था कि आपको मतलब नॉर्मलाइजेशन जो रहता है वो आपके पहले क्वेश्चन पे अटेम्प्ट करता है कि मतलब शिफ्ट के हिसाब से, दूसरा आपका वो दूसरा जो सिस्टम रहता है दो, वो दूसरा रहता है आपके अटेम्प्ट पे, मतलब अटेम्प्ट कितने किए आपने और कितने उसमें से सही किए कितने गलत किए, इस पे आपका डिपेंड करता है। इस प्रकार से आपका नॉर्मलाइजेशन जो है मिलता है। तो बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी को देने वाला था। देखिएगा मैंने, मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपका समझ में नहीं आ पाया तो कमेंट करिएगा, मैं उसका आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है तो वो, वो भी आप कमेंट बॉक्स में देखिए साथियों पूछ सकते हैं। और अगर आप ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को एंड करता हूँ। थैंक यू दोस्तों, हैव अ गुड डे।